Hello friends, IAS PCS study के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं आपको अप्रैल मंथ की मैगजीन पढ़ा रहा हूँ, जिसमें मैं आपको environment वाला सेक्शन जो है से शुरुआत करने वाला हूँ। पहला टॉपिक है पर्यावरणीय मुद्दों का संवैधानिकीकरण, यानी कि पहला टॉपिक हमें पढ़ना है constitutionalisation of the environmental issues. ये टॉपिक पढ़ाने से पहले मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, 2022 का upsc mains का GS2 का पहला क्वेश्चन, GS2 का, ठीक है। सवाल पूछा है कि भारत में आधुनिक कानून की, यानी कि मॉडर्न जो लॉ है, उसकी सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि यह है कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा पर्यावरणीय जो समस्याएं हैं उनका संवैधानिकीकरण है। सुसंगत वाद विधियों, यानी जो भी आ, केसेस हैं उन केसेस में जो भी इंपॉर्टेंट जो डेटा आ, निकल कर आया, जिस जो कि पर्यावरण समस्याओं का संवैधानिकीकरण करता है, उनकी सहायता से इस कथन की विवेचना करी, यानी कि इस कथन की हमें क्या करना है, एनालिसिस करना है, विवेचना करना है, ठीक है। तो ये चीज़ पूछा हुआ 2022 के मेंस में यूपीएससी GS2 के पहला टॉपिक है। अब इस टॉपिक को उठा करके आप अगर इस आर्टिकल से रिलेट करो तो कि आपका पूरा का पूरा टॉपिक जो है इसी आर्टिकल से कवर हो जाएगा, और आप इस आर्टिकल को पढ़ने के बाद मुझे उम्मीद है कि इस सवाल का उत्तर लिखने में सक्षम होंगे। पर्यावरणीय मुद्दों का संवैधानिकीकरण डायरेक्ट जो है ये टॉपिक आपको इस बार यूपीएससी के इस जो मैगजीन है इसमें आया हुआ है। तो सुर्खियों में क्यों रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में एक टिप्पणी की कि जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभाव के से संरक्षण के अधिकार है उसको संविधान के अनुच्छेद 14 और 21 में मान्यता दी जानी चाहिए। बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से भी, मेंस पर्सपेक्टिव से भी ध्यान देना, यूपीएससी, यूपीपीसीएस, बीपीएससी वगैरह सभी लोगों के लिए है, क्योंकि देखिए यूपीएससी ने पूछा हुआ सवाल इस पर, और एक बार सवाल जब मेंस में आ चुका है तो जाहिर सी बात है कि ये उसके दायरे में आता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसले में टिप्पणी किया है कि जलवायु परिवर्तन यानी क्लाइमेट चेंज है, उसका जो भी एडवर्स इफेक्ट पड़ रहा है, प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है, उसके संरक्षण का जो अधिकार है वो संविधान के अनुच्छेद 14 और 21 में इसको मान्यता मिलनी चाहिए। ये बात यहाँ पे की जा रही है। तो संविधान का अनुच्छेद 14 और 21 में कहा क्या गया है, पहली बात तो ये आती है ना। तो 14 और 21 में ये कहा गया है कि अनुच्छेद 14 कहता है कि सभी व्यक्तियों को विधि के समक्ष क्षमता, जो भी जो विधि है उसके समक्ष क्षमता होगी और विधियों का समान संरक्षण का मूल अधिकार होगा। ये आपने पढ़ा होगा, जानते होंगे आप। वही अनुच्छेद 21 जो है उसमें प्राण और दैहिक स्वतंत्रता यानी कि जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के संरक्षण को क्या किया गया है, फंडामेंटल राइट घोषित किया गया है। इसमें बताया गया है कि किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा जो स्थापित प्रक्रिया है, प्रोसीजर स्टेब्लिश्ड बाय जो लॉ है, उसके अतिरिक्त जीवन या व्यक्तिगत स्वतंत्रता से हम उसको वंचित नहीं कर सकते। यह आपने पढ़ा होगा लक्ष्मीकांत में, या कहीं भी आप लूसेंट वगैरह लक्ष्मीकांत हर जगह इसमें पढ़ा होगा आपने, जानते होंगे। अनुच्छेद 21 और 14। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये जो फैसला दिया है उस इस जो पूरे केस को ध्यान देना, क्योंकि सवाल क्या पूछा हुआ है कि सुसंगत वाद विधियों से, तो सुसंगत वाद विधियों से आप देखो तो एम के रणजीत सिंह और अन्य बनाम भारत संघवाद, ठीक है, क्या नाम, क्या केस है, एम के रणजीत सिंह और अन्य बनाम भारत संघवाद में फैसला देते हुए टिप्पणी की कि और इसके बाद अगर आप देखो तो एक याचिका दायर की गई थी, रिट याचिका थी, जो क्या था, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है उसके पर्यावास के संरक्षण के लिए। तो ये सब चीज़ें इसमें टिप्पणियाँ हुई हैं। ये एक ऐसा उदाहरण है जहाँ सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है कि जो पर्यावरणीय मुद्दों से निपटने के लिए संविधान में जो मूल अधिकार उसके दायरे को बढ़ाने की शक्ति का उपयोग किया। कौन कौन से मूल अधिकार? तो आर्टिकल 21 जीवन का अधिकार, समता का अधिकार चौदह और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार जो है अनुच्छेद उन्नीस। ठीक, तो अब एम के रणजीत सिंह और बनाम भारत वाद के जो सुप्रीम कोर्ट के फैसला उसकी चर्चा मतलब हम लोग पढ़ेंगे नीचे वाले आर्टिकल में। लेकिन ये देखो आप कि पूरा जो है सुप्रीम कोर्ट ने दायरा को बढ़ाया है किस चीज़ के लिए, जो पर्यावरणीय मुद्दे हैं उससे निपटने के लिए। किसको शामिल किया, किसमें, फंडामेंटल राइट में शामिल किया सुप्रीम कोर्ट ने। एम के रणजीत सिंह और अन्य बनाम भारत संवाद बहुत ताज़ा ताज़ा है, इसको करंट को नोट करना, आप नोट्स बना लेना क्योंकि इस पर सवाल बन सकते हैं और या नहीं बनेंगे तो भी पर्यावरणीय मुद्दों से लेकर के तमाम जगहों पर इस कोर्ट को आप यूज कर सकते हो, इस वाद को यूज कर सकते हो, सुप्रीम कोर्ट का ये है। ठीक, तो जो ये पर्यावरणीय अधिकार है उसकी रक्षा के लिए सुप्रीम कोर्ट को संविधान से कौन कौन सी शक्तियां मिली हुई हैं, तो आप देखो आर्टिकल बत्तीस है, सुप्रीम कोर्ट मूल अधिकारों की रक्षा के लिए दिशा निर्देश दे सकता है, आदेश जारी कर सकता है या रिट जारी कर सकता है। वही अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत देश के सभी हाई कोर्ट जारी कर सकते हैं, जानते होंगे। इसे आर्टिकल तेरह दो के तहत जोड़कर देखा जा सकता है। आर्टिकल तेरह थर्टीन टू क्लॉज जो है उसका बताता है कि राज्य को कोई भी ऐसा कानून बनाने से रोकता है जो मूल अधिकार का हनन करते हैं या मूल अधिकारों में कटौती होती है। यह आपने लक्ष्मीकांत में देखा होगा। आर्टिकल 142 भी क्या बोलता है कि सुप्रीम कोर्ट को समक्ष उसके लंबित लंबित कोई भी मामला होगा उसमें कंप्लीट जस्टिस के लिए डिक्री आदेश पारित करने की शक्ति देती है। ये ध्यान देना, आर्टिकल 142 आर्टिकल 142 कहता है कि सुप्रीम कोर्ट को उसके समक्ष लंबित किसी भी मामले में कंप्लीट जस्टिस, यानी बात यहाँ पे की जा रही है कंप्लीट जस्टिस की, उसको करने के लिए डिक्री या आदेश, ये कौन देता है, ये देता है आपका ये आर्टिकल 142। ये संविधान के लिए जो संविधान संविधान से जो शक्तियाँ मिली हैं सुप्रीम कोर्ट को किस चीज़ के लिए, पर्यावरणीय अधिकारों की रक्षा के लिए इसका इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं। तो जो पर्यावरणीय मुद्दों के संवैधानिकीकरण के संबंध में सुप्रीम कोर्ट के अन्य फैसले हैं, जो सवाल पूछा हुआ है, सवाल जो पूछा हुआ था बेंच में, वहाँ देखो आप, तो कुछ कुछ केसेस हैं जिसको आपको रटना है, इसको रटना है, नोट बना करके कई बार इसको देखना है। तो कौन सा, rural litigation and entitlement entitlement centre बनाम उत्तर प्रदेश राज्यवाद 1988, इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने संविधान का जो आर्टिकल 21 था उसके हिस्से के रूप में क्या बताया, स्वस्थ वातावरण यानी कि बेहतर पर्यावरण में रहने का अधिकार। किस किस वाले केस में, तो rural litigation and entitlement entitlement centre बनाम उत्तर प्रदेश राज्यवाद उन्नीस सौ अट्ठासी। फिर दूसरा जो आपका जो केस है वो एमसी मेहता बनाम भारत संवाद, बहुत इंपॉर्टेंट है। 1987 में सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के 21 के तहत जो है प्रदूषण मुक्त वातावरण में रहने के जीवन के अधिकार को मौलिक अधिकार का एक हिस्सा मान लिया। तीसरा केस आता है वीरेंद्र गौर बनाम हरियाणा राज्यवाद उन्नीस सौ पंचानवे में सुप्रीम कोर्ट ने इसमें भी पर्यावरण की संरक्षण और सुरक्षा और वायु और जल से प्रदूषण से मुक्ति हेतु आर्टिकल 21 का जो है इसे हिस्सा बनाया था। नेक्स्ट वाला जो आपका वाद है, सभी सभी वादों को याद रखना, इसमें से लिखेंगे जितना आप उतना आपको नंबर मिलेगा, जायज़ सीधी सी बात है। इसमें टी एन गोदावर्मन तिरुमुलपाद बनाम भारत संघवाद और अन्यवाद उन्नीस सौ छियानवे में, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि जो हरे भरे क्षेत्र है उसकी प्रकृति, वर्गीकरण या स्वामित्व की परवाह किए बिना फॉरेस्ट के अर्थ का विस्तार किया था, यानी इसका उद्देश्य हासिल, जो उद्देश्य था हरित क्षेत्रों का संरक्षण करना। तो ये जो है किस वाले केस में हुआ था, तो टी एन गोदावर्मन थिरुमुलपाद बनाम भारत संघवाद उन्नीस सौ छियानवे में, जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट ने हरे भरे क्षेत्रों की प्रकृति यानी कि जो उसका नेचर है, उसका वर्गीकरण है, उसका स्वामित्व, उसकी परवाह किए बिना फॉरेस्ट का जो अर्थ है ना, फॉरेस्ट का वो दायरा का विस्तार कर दिया था। क्या किया था, एक्सटेंड किया था उसके दायरे को, ठीक है। इससे क्या उद्देश्य था कि जो हमारा ग्रीन जो, अ, रीजन्स हैं उनका हमें क्या करना है, संरक्षण करना है, ठीक। नेक्स्ट वाला जो आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट वाद है वो है वेल्लोर सिटीजन वेलफेयर फोरम बनाम भारत संघवाद। सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ छियानवे में माना कि जो एहतियाती सिद्धांत है, एहतियाती जो प्रिकॉशनरी जो, अ, थियरी है और प्रदूषणकर्ता द्वारा भुगतान का जो बात आती है, ठीक है, वो उसका सिद्धांत क्या है, संधारणीय विकास की अनिवार्य विशेषताएं हैं, ठीक। ये अभी एक कुछ आपको, अ, इंपॉर्टेंट अभी बताएंगे कि एहतियाती सिद्धांत और प्रदूषण कर्ता द्वारा भुगतान का सिद्धांत क्या होता है, इसको बताएंगे अभी। लेकिन कुछ कुछ और केस है, जैसे कि सुभाष कुमार बनाम बिहार राज्य उन्नीस सौ इक्यानवे में, सुभाष कुमार बनाम भारत राज्य, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो संविधान का आर्टिकल इक्कीस है इसके तहत म-, मतलब, अ, जीवन का अधिकार इसको मौलिक माना था और प्रदूषण मुक्त सिद्धांत जो इसमें म-, था, ठीक है। एमसी मेहता बना-, बनाम भारत और संघवाद दो हज़ार बीस वाला देखो, दो हज़ार बीस वाला, इसमें भी एनसीआर क्षेत्र में graded response action plan G R A P इसको पेश किया, ठीक। इसी तरह से अगर आप देखो तो बहुत सारे ऐसे केसेस हैं, जैसे कि एमसी मेहता बनाम भारत संघवाद में पूर्ण दायित्व का सिद्धांत पेश किया था। तो जो सिद्धांत ये पेश किए गए हैं तो ये भी चाहिए। देखो अभी दो हज़ार सोलह में भी जो है सुप्रीम कोर्ट ने प्रतिपूरक वनीकरण कोष और योजना प्राधिकरण कैंपा, कैंपा का जो है यह स्थापना की थी। तो कुछ कुछ जो केसेस हैं ना वो चीज़ें यहाँ पे आपने देखा। अब आता है यहाँ पे एहतियाती सिद्धांत का प्रिकॉशनरी जो आपको, अ, प्रिंसिपल है वो क्या है कि ये जो सिद्धांत है ना, पॉलिसी जो मेकर होंगे उनको पर्यावरण और स्वास्थ्य संबंधी खतरों के बारे में स्पष्ट जानकारी न होने पर सावधानी बरतने को कहता है, यानी प्रिकॉशनरी स्टेप्स जो लेने होते हैं। वहीं पॉल्यूटर पे प्रिंसिपल क्या होता है, पीपीपी, इसमें ये बोलता है कि प्रदूषणकर्ता द्वारा भुगतान, यानी जो, जो सिद्धांत जो प्रदूषण उत्पन्न करेगा वो प्रदूषण के प्रबंधन की लागत को उठाएगा, ये बात सीधे सीधी है, ठीक है, यही बात यहाँ पे कही जाती है। ये आपको सी-, वेल्लोर सिटीजन वेलफेयर फोरम बनाम भारत संघवाद उन्नीस सौ छियानवे में सुप्रीम कोर्ट ने इसको माना है। पर्यावरण के संरक्षण के संबंध में कुछ अन्य संवैधानिक प्रावधान क्या क्या है, तो आर्टिकल अड़तालीस ए कहता है कि राज्य देश के पर्यावरण की रक्षा, यानी डीपीएसपी में है ये, देश के पर्यावरण की रक्षा, उसमें सुधार करने और तथा वन और वन जीवन का रक्षा करने का प्रयास करेगा। कौन बोलता है ये? आर्टिकल अड़तालीस ए बोलता है, ठीक है। इसी तरह से जो हमारा कर्तव्य है, मूल कर, मौलिक कर्तव्य, इसमें भी इक्यावन ए जी में बताया गया कि प्रत्येक नागरिक का वह कर्तव्य है कि वन, झील, नदी, वन्यजीव सहित जो प्राकृतिक पर्यावरण उसकी रक्षा करे, बढ़ावा दे और प्राणी मात्र के प्रति क्या रखे, दया भाव रखे। ये आपको जानना ज़रूरी हो जाता है। ये आपका मौलिक कर्तव्य और आपका डीपीएसपी में चीज़ें यहाँ पे रखी गई हैं। तो बात आती है कि जलवायु परिवर्तन के जो प्रतिकूल प्रभाव हैं उससे निपटने के लागू करने के संबंध में कौन कौन सी चुनौतियाँ होती चुनौतियाँ आती हैं, ठीक है। तो जो भी चैलेंजेस हैं उसको ध्यान देना है आगे की राह। तो ये आपका पूरा आर्टिकल कंप्लीट हो जाएगा। तो जलवायु परिवर्तन के जो प्रतिकूल प्रभाव हैं उसके प्रभाव से संरक्षण के अधिकार को लागू करने में कौन कौन सी चुनौतियाँ हैं। जैसे मान लो जलवायु परिवर्तन हो गया, क्लाइमेट चेंज, तो उस क्लाइमेट चेंज का क्या होगा, एडवर्स इफेक्ट होगा। तो एडवर्स इफेक्ट से हमें क्या करना है, कंजर्व करना है। तो कंजर्वेशन जो जो स्टेप्स होंगे उसको लागू करने में कौन कौन सा चैलेंजेस हैं, ये सवाल पूछ सकता है ना मेंस में यूपीएससी के। तो ये चैलेंजेस क्या है, इन चैलेंजेस को हम यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है। तो इसको आपने देख लिया। तो पहला चैलेंजेस क्या है कि न्याय मिलने में देरी है। यदि अगर किसी इसे एक मूल अधिकार के तौर पर लागू किया जाएगा तो हमारी जो न्यायिक प्रणाली है उसमें पर्यावरणीय विवादों से जुड़े मामलों का बोझ बढ़ जाएगा और ये सुलझाने में भी देरी होगी। इससे क्या होगा कि लागू करना, अमल करना और इसको तमाम चीज़ें जो इसको इम्प्लीमेंट अच्छे तरीके से करना, प्रभावी तरीके से इसका इफेक्ट सोसाइटी पे पड़ना, इसमें देरी हो सकती है। प्रदूषणकर्ता की पहचान करने में कठिनाई होगी, जैसे कि अगर कोई प्रदूषण के लिए कोई एक व्यक्ति तो होता नहीं है, सामूहिक जो है जिम्मेदारियां होती हैं और कई सारी एक्टिविटीज़ क्या होती हैं कि एक एक वैल्यू चेन की होती है। जैसे मान लो कि एक सप्लाई, एक कंपनी है, एक कंपनी क्या है कि एक कंपनी जो है प्रोडक्ट बनाना चाहती है किस चीज़ का, वो मान लो बनाना चाहती है कुरकुरे का, ठीक है। कुरकुरे का अगर मान लो वो प्रोडक्ट बनाना चाहती है तो उस कुरकुरे का प्रोडक्ट को तो उसको क्या करना पड़ेगा, तमाम जो जो भी रॉ मटेरियल है वो क्या होगी, वो सप्लाई वो सप्लाई चेन से मंगाएगा, मतलब यानी कि कोई किसी कहीं से मंगाएगा। अब जो जो आएगा वो क्या होगा, ट्रांसपोर्ट से होगा। ट्रांसपोर्ट क्या किया उसने, पॉल्यूशन, मतलब भाई जाहिर बात है ट्रक अगर या लॉरी या कुछ भी आएगी या ट्रेन ही आएगा तो मान लो प्रदूषण तो हुआ ना, वहाँ से बनाया स्टेप्स, वहाँ पे भी प्रदूषण, सप्लाई किया वहाँ पे भी प्रदूषण, और खा करके जो प्लास्टिक फेंक देंगे आप, सिंगल यूज प्लास्टिक, वो भी एक प्रदूषण। तो ये क्या है कि एक चेन का श्रृंखला होती है, कई सारी चीज़ें, सिंगल व्यक्ति इसमें जिम्मेदार नहीं होता, तमाम जो इसमें कड़ियाँ जुड़ती हैं। तो प्रदूषणकर्ता की पहचान करने में जो है वो स्रोत क्या है, स्रोत के बाद जो है उसमें सब्सिडरीज और एलाइज क्या है जो प्रदूषण कर रही हैं, उनका पहचान करना काफ़ी कठिन हो जाता है, ठीक है। ये अगर यही दे, बात देखो तो विकासात्मक कार्य और पर्यावरणीय कानून में टकराव भी हो सकता है कई बार, जो अवसंरचना पड़ रहा है उसमें खिलाफ पर्यावरणीय कानूनों के जो टकराव देखने को मिल सकते हैं। पर्यावरणीय प्रभावों की पहचान करने, उसका समाधान करने में कठिनाई आ सकती है। कमजोर निगरानी तंत्र तो है ही हमारे यहाँ, क्योंकि स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड्स जो हैं, वैसे जो विनियामक इकाई उसके पास नियमों का पालन कराने की जिम्मेदारी है, लेकिन क्या करते हैं कि वो उनके लिए अब उनके पास क्या है कि जो धन है वो अपर्याप्त है, आधुनिक उपकरण और जो इंफ्रास्ट्रक्चर उसकी कमी है, जन जागरूकता और लोगों में संवेदनशीलता की कमी है, लोग अपने कर्तव्यों अधिकारों के प्रति अनभिज्ञ हैं। तो ऐसे में आगे की राह क्या हो सकती है, तो ये हो सकती है कि इसको प्रभावी तरीके से हमें लागू करना है।
ठीक है, जो भी न्यायिक बाधाएं आ रही हैं, जो भी कानूनी बाधाएं आ रही हैं, जो भी दिशा निर्देश संबंधी जो बाधाएं आ रही हैं, तो उसको हमें एनजीटी वगैरह संस्थाओं की स्थापना करके या उन तरह से जो इम्प्लीमेंट करके स्वायत्त निकायों की स्थापना करके हम जो प्रभावी तरीके से, इफेक्टिव तरीके से वो लागू कर सकते हैं। वैश्विक स्तर पर हमें कार्रवाई करनी चाहिए, क्योंकि अगर समझो कि पर्यावरण संबंधी चिंता किसी एक देश की सीमा के भीतर होती नहीं है। पेरिस समझौते के तहत जो विभिन्न देशों द्वारा प्रतिबद्धता है उसको पूरा करने पे हमें बल देना चाहिए। वैश्विक स्तर पे एकजुटता के साथ जो समान देश यानी कि विकासशील और विकसित दोनों देशों को एक मंच पर आकर के समान तरीके से सुलझाने की बातें यहाँ पे होनी चाहिए। जलवायु परिवर्तन संबंधी कानून को भी हमें ध्यान देना है। जलवायु परिवर्तन उसकी चिंताओं से निपटने के लिए एक व्यापक कानून की आवश्यकता है और सुप्रीम कोर्ट ने एम के रणजीत सिंह और अन्य बनाम भारत संवाद में इसकी आवश्यकता पर बल भी दिया है। यही जो केस है इसमें, इस केस में बल भी दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि आपको क्या करना है, एक जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए एक व्यापक कानून बनाने भी है। हमें इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी को मजबूत करना है। जो भी पर्यावरणीय मामलों से निपटने वाली संस्थाएं हैं उनको पर्याप्त वित्तीय संसाधन हो, उन पर कैपेसिटी जो डेवलपमेंट में निवेश की जाए। अधिकारों के बारे में जागरूकता करना, यानी European court of human right ने कई फैसलों में जलवायु परिवर्तन के मुद्दे पर सरकार की जो निष्क्रियता है उसके खिलाफ आम जन की ओर से कानूनी मुद्दों का समर्थन किया। तो ये विश्व स्तर पर एक जागरूकता पैदा कर सकता है। तो ये चीज़ें जो हैं हम कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि इस आर्टिकल को करने के बाद अगर आप आंसर्स को लिखोगे तो मुझे उम्मीद है कि बहुत बेहतरीन आर्टिकल आप आर्टिकल से कंटेंट को निकाल करके आप आंसर को लिख सकते हो। और आप आंसर लिख करके telegram पे सेंड करना। telegram का डिस्कशन ग्रुप इसीलिए बना है कि जो भी आर्टिकल्स आप पढ़ते हो उसमें से अगर कुछ पीवाईक्यू उठाकर देखो, आपकी जिम्मेदारी है कि आप पीवाईक्यू उठाकर देखो, मैंने आपको दिखा दिया। इसी तरह से अगर आप देखो तो मैं आपको हज़ारों पीवाईक्यू दिखा दूंगा, क्योंकि दो हज़ार दो हज़ार तेरह से लेकर के दो हज़ार तेईस तक के अगर हम पीवाईक्यू को उठा लें तो वही सफिशियंट है आपके टेस्ट सीरीज के रूप में। तो आप लिख करके telegram पे डिस्कशन ग्रुप में भेजना। telegram का जो लिंक है वो मैंने बायो में दिया हुआ है, आप ज्वाइन कर सकते हो, स्टडी फॉर IAS PCS, ठीक है। तो पहला इसमें आर्टिकल है आर्टिकल 1.1 ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का संरक्षण, protection of great Indian bustard. Supreme court ने ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के जो हैबिटाट है उसके इलाकों में ओवर हाई वोल्टेज जो और लो वोल्टेज वाले बिजली तारों को जमीन के नीचे बिछाने हेतु गाइडलाइंस में उसने क्या किया, संशोधन किया है, ठीक है। ये न्यूज़ था। अब इस इस मामले की पृष्ठभूमि है कि सुप्रीम कोर्ट ने 2021 में अपने सभी फैस, अपने फैसले में सभी जो ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन है उसकी स्थापना पर प्रतिबंध लगा, जो ऊपर वाला जो लाइन आती हैं, ठीक है। इस फैसले में ही इस फैसले में ही कोर्ट ने ओवरहेड लाइनों को जमीन के नीचे बिछाने के लिए गाइडलाइंस दे दिए थे। सुप्रीम कोर्ट ने इसी आदेश में संशोधन किया है और सुप्रीम कोर्ट की इसी संशोधन इसी आदेश में संशोधन करने के लिए याचिका दायर की गई थी। किसने किया था? तो जो पर्यावरण जलवायु और परिवर्तन मंत्रालय है, विद्युत मंत्रालय और नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, इन्होंने ये याचिका दायर की थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने 2021 में अपने फैसले में जो निर्देश जारी किए थे उसमें बताया था कि सुप्रीम कोर्ट ने एक समिति नियुक्त की थी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के हैबिटेट वाले इलाकों में जो ओवर हेडेड, जो ऊपर वाले हाई वोल्टेज तार है उसको भूमि के नीचे बिछाने का काम करने का सौंपा जिम्मा सौंपा था।
ठीक है, तो ये क्या होती हैं कि आप समझो कि जो कम वोल्टेज वाली जो सभी लाइनें थीं उसको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के जो प्रायोरिटी और जो भविष्य के जो पोटेंशियल वाले जो हैबिटेट हैं उसमें भूमिगत बिछाने का दिशा निर्देश दिया था। ठीक है, और बताया था कि जब तक ओवर हाई वोल्टेज लाइनों को ज़मीन के नीचे नहीं बिछाया जाएगा तब तक बिजली लाइनों पे जो है वो क्या है बर्ड डाइवर्टर स्थापित किया जाए, यानी कि वो पक्षियों की उस पर टकराने से मौत ना हो। तो ये बातें यहाँ पे की गई। अब सुप्रीम कोर्ट ने इसमें संशोधन किया, फैसले में कहा कि जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड उसके हैबिटेट वाले जो इलाकों में हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज तारों को भूमिगत बिछाने के लिए जो अपने फैसले उसमें दिशा निर्देश को वापस ले लिया है। अब इसमें क्यों वापस लिया है तो सुप्रीम कोर्ट ने इसका भी अभी देखेंगे। तो विशेषज्ञ समिति का गठन किया जो क्या करेगी कि जो ओवरहेड और विद्युत वाला जो ज़मीन के नीचे लाइनों को संभावना दायरा और व्यवहार्यता सीमा क्या है, मतलब कहाँ पे ओवर ओवरहेड होना चाहिए, कहाँ पे अंडरग्राउंड होना चाहिए, इस चीज़ का व्यवहार्यता और सीमा को बताएगी। साथ साथ अगर देखें तो अभी आप देखो तो जो मध्य पूर्व मिडिल ईस्ट के देश है वहाँ पे हाउबोरा बस्टर्ड नाम की इसी तरह की एक प्रजाति है जो क्या कर रही है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सर्वोत्तम उपाय कर रही है जो संरक्षण के लिए। तो उसके प्रयासों का अध्ययन करके और हमें ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के हैबिटेट में अन्य जीवों की सुरक्षा संरक्षण हेतु उपाय को बताइए, सुप्रीम कोर्ट ने इस समिति का गठन किया है। तो फैसले को पलटा क्यों, ठीक है, फैसले को क्यों पलटा, क्या क्या बताया और फिर इसके लिए समाधान के लिए क्या कहा, इस सब चीज़ों को समझेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसले को बस जानना जानकारी, तो upsc mains में सवाल नहीं बनेगा, ठीक है। तो क्यों पलटा है, तो क्या है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की आबादी में कमी के लिए कई सारे जिम्मेदार हैं, जैसे प्रजनन दर कम है, पर्यावास का विखंडन हो रहा है, पर्यावास की हानि हो रही है, प्रेडेटर्स की उपस्थिति है यानी कि जो प्रे यानी शिकार की जो हानि हो रही है, तो तमाम चीज़ें जो हैं ये हैं। इसी तरह से जो भूमिगत केबल बिछाने में समस्याएं हो रही हैं कि जिसकी जिस किसान के नीचे जमीन जमीन के नीचे अगर केबल बिछाया जाएगा उसकी जान को खतरा है, ट्रांसमिशन की हानि हो रही है, डाउन टाइम में कमी हो रही है। कई बार क्या है कि रेगिस्तान में हाई वोल्टेज वाले जो तारे उसको भूमि के नीचे बिछाएंगे तो वो असुरक्षित भी है और व्यवहारिक भी है। भूमिगत जो बिजली लाइन है उसकी लागत काफ़ी अधिक हो रही है और भूमि अधिग्रहण हो नहीं रहा है, तो ये समस्याएँ हो रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने हालिया फैसले में ये भी कहा कि जो बायोडाइवर्सिटी उसकी सिक्योरिटी और जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को कम करने के बीच में दुविधा हो रही है, ठीक है, यानी बायोडाइवर्सिटी की सिक्योरिटी करें या जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को कम करें, इसके बीच में बहुत सारी चीज़ें दुविधाएं हो रही हैं जो कानूनी तौर पे हो रही हैं, ठीक। तो किन दुविधाओं को उल्लेख किया, तो हमें क्या करना है कि जलवायु प्रतिबद्धताओं को पूरा करने के लिए नवीकरणीय ऊर्जा की आवश्यकता हो रही है। जैसे गुजरात और राजस्थान, जैसे दोनों क्या है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के हैबिटेट वाले प्राइमरी रीजन्स हैं, तो यहाँ पे और ये दोनों राज्य क्या है सौर ऊर्जा और नवीकरण ऊर्जा के उत्पादन के लिए भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो ये भी चीज़ें हैं यहाँ पे। अभी क्या आ रहा है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के को समझ खतरा भी हो रहा है। कई बार क्या हो रहा है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के पर्यावास में सौर ऊर्जा तंत्र, विंडे मिल, ये क्या कर रही हैं, इनके अस्तित्व को खतरा में डाल दे रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में इस दुविधा का समाधान करने के लिए क्या बोला है कि हमें पर्यावरणीय संरक्षण, सामाजिक समता, आर्थिक समृद्धि, जलवायु परिवर्तन, इनके मुद्दों को शामिल करते हुए जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के कंजर्वेशन के लिए एक समग्र दृष्टिकोण की आवश्यकता है। इस चीज़ को आप समझो तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड या फिर पर्या जलवायु परिवर्तन वगैरह के चीज़ों में इसको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का संरक्षण काट दो, इसके जगह पे जो भी आएगा सवाल में, जैसे मान लो कि पूछ दिया आ, आ, कोई भी मान लो कोई पक्षी को, आ, जैसे कि सी सी काउ को, डुगोंग को मान लो पूछ दिया, तो उसको लिए भी आप यहाँ पे यूज यूज कर सकते हो। मतलब ये वाला लाइन है ना, पर्यावरणीय संरक्षण, सामाजिक समता, आर्थिक समृद्धि, जलवायु परिवर्तन के मुद्दों को शामिल करते हुए हमें पर्यावरण के संरक्षण के लिए एक समग्र दृष्टिकोण की आवश्यकता है। इस वाले लाइन को आप कंक्लूजन में लिख सकते हो, कंक्लूजन में, मेंस के आंसर राइटिंग में कंक्लूजन में लिख सकते हो, क्योंकि इस चीज़ में आपको लिखना है इसमें तो सारांश के तौर पर या फिर आगे की राह में लास्ट में एकदम लिख सकते हो उसको, बड़ा निष्कर्ष के तौर पे। निष्कर्ष बड़ा बेहतरीन है, इस इस लाइन को निष्कर्ष के लिए नोट कर लो उसको, क्योंकि इसमें कीवर्ड्स बड़ा अच्छा है। पर्यावरणीय संरक्षण, सामाजिक समता, आर्थिक समृद्धि, जलवायु परिवर्तन के मुद्दों को शामिल करने के लिए हमें पर्यावरण के संरक्षण के लिए समग्र दृष्टिकोण की आवश्यकता है। बस ये बहुत बेहतरीन लाइन है। तो अभी सरकार और न्यायालय दोनों को एक संतुलित दृष्टिकोण भी अपनाना चाहिए। जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए हमें जो राष्ट्रीय लक्ष्य उसको निर्धारित करना जरूरत है। संधारणीय विकास के समग्र समझ की भी आवश्यकता है, तभी जो है हम इस तत्काल जरूरतों को हम लोग और सभी प्रायोरिटीज़ को सेट कर सकते हैं। इसके साथ सुप्रीम कोर्ट ने एक विशेषज्ञ समिति की नियुक्ति भी की है। हमें जानना है great Indian bustard prelims perspective से ये इंपॉर्टेंट है। ये देखो, स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम के तहत ग्रेट इंडियन बस्टर्ड 22 प्रजातियों में से एक प्रजाति है। ठीक, साइट का जो जो परिशिष्ट वन है उसमें शामिल है। आईयूसीएन की स्थिति क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। ठीक है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। जो आप अगर आप देखो तो इसमें तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 की अनुसूची एक में जो है ये शामिल है। ठीक, ये चीज़ आपने देख लिया। अब आता है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में कि कुछ इस विशेषताएं क्या होती हैं। तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की प्रजाति के गर्दन के नीचे बड़ी धारियाँ होती हैं, उपमहाद्वीप की स्थानीय प्रजाति है और ये कृषि, यहाँ की कृषि घास भूमि में इसका इसका मुख्य हैबिटेट है। ये क्या है, ओमनीवोरस है, थार के रेगिस्तान में रहती है। कुल आबादी लगभग सौ के आसपास है और गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्रा वगैरह में भी थोड़ा थोड़ा ये चीज़ें पाई जाती है। इसको सोन चिड़ैया शायद बोलते हैं, मे भी शायद सोन चिड़ैया ही बोलते हैं इसको। नेक्स्ट आर्टिकल आता है भारत में पर्यावरणीय आंदोलन। इस पर आप सवाल मेंस में भी बन सकता है और कई बार इसमें प्रीलिम्स चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। वर्ष 2023 में चिपको आंदोलन की पचासवीं वर्षगांठ मनाई गई। किस, कब? वर्ष 2023 में। चिपको आंदोलन क्या है? चिपको आंदोलन वनों की कटाई के खिलाफ एक अहिंसक प्रतिरोध था। उत्तराखंड के चमोली जिले के रैनी गांव में शुरू हुआ था आंदोलन। इसका अर्थ क्या है कि आलिंगन यानी इम्ब्रेस, यानी इस दौरान आंदोलन के दौरान जो ग्रामीण आंदोलनकारी थे वे वृक्षों को काटे जाने से रोकने के लिए चिपक कर गले लगा लेते थे। उत्पत्ति कहाँ पे हुई थी? तो अठारहवीं शताब्दी में राजस्थान के बिश्नोई समुदाय ने जो पवित्र वृक्ष थे उनकी रक्षा करने के लिए किया था और उस वक्त वहाँ पे आंदोलन का नेतृत्व अमृता देवी ने जोधपुर के तत्कालीन राजा के आदेश के खिलाफ किया था। एक राजा ने वहाँ पे जोधपुर के शाही आदेश दिया था कि सभी जो बिश्नोई समुदाय से गाँवों में पेड़ों को काटने पर बैन लगा दिया गया था। ठीक है, तो आंदोलनकर्ता के नेता और जो कार्यकर्ता कौन थे? तो इस आंदोलन मुख्य रूप से ग्रामीण महिलाओं ने निर्वाह के साधनों और समुदायों की रक्षा के लिए भागीदारी की थी।
अब इसका प्रमुख नेतृत्व कौन का, करता कौन था चिपको आंदोलन में? तो यहाँ पे सुंदरलाल बहुगुणा, चंडी प्रसाद भट्ट और गौरा देवी थी, ठीक है। चिपको आंदोलन जो है इको फेमिनिज्म का जो दर्शन है ना, इको फेमिनिज्म जो ये आपका पूरा दर्शन है उसका एक महत्वपूर्ण उदाहरण प्रस्तुत करता है। यह आंदोलन क्या करता है कि जो वन संरक्षण है उसके प्रयासों में महिलाओं की सामूहिक लामबंदी के लिए प्रसिद्ध होता है, ठीक है। तो ये चिपको आंदोलन के बारे में बड़ा इंपॉर्टेंट बात है कि चिपको आंदोलन इको फेमिनिज्म के जो फिलोसफी है उसका उदाहरण प्रस्तुत करता है। यह आंदोलन जो है वन संरक्षण के प्रयासों में महिलाओं की सामूहिक लामबंदी के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, ध्यान देना इसमें। प्रमुख नेतृत्वकर्ता कौन थे? सुंदरलाल बहुगुणा, चंडी प्रसाद भट्ट, गौरा देवी। इको फेमिनिज्म की बात यहाँ पे क्या आ रही है, फिलोसफी जो है इको फेमिनिज्म की, इसको हम लोग बात करेंगे। तो इको फेमिनिज्म की जो फिलोसफी है ना वो एक दार्शनिक और राजनीतिक आंदोलन का रूप है। इसको आपको ध्यान देना है किस चीज़ में, बस ये समझ लो, इसमें ज़्यादा कुछ प्रीलिम्स वगैरह नहीं पूछेगा। इको फेमिनिज्म होता क्या है, इको मतलब इकोलॉजी, environment, ठीक है, और फेमिनिज्म मतलब नारीवाद। तो यह दार्शनिक और पॉलिटिकल जो एक आंदोलन का रूप होता है, इसमें क्या है, पर्या पारिस्थितिकी संबंधित जो मुद्दे हैं उसके समाधान में महिलाओं की भूमिका के इसमें इंपॉर्टेंस दी जाती है। इस जो इको फेमिनिज्म की जो विचारधारा बोलती है कि हमारी जो कल्चर है उस पर एक क्या है, पूंजीवादी, ध्यान देना, कैपिटलिस्ट, पितृसत्तात्मक पैट्रियार्की व्यवस्था का प्रभुत्व है। इस विचारधारा के समर्थकों का मानना है कि जो पूंजीवादी पितृसत्तात्मक व्यवस्था है उसमें क्या है कि जो सोशल वैल्यूज़ है, जो एथिक्स है, उसका निर्धारण क्या होता है, ऐसे वर्ग करता है जो लाभ से प्रेरित होने के साथ लिंगभेदी और पुरुष केंद्रित भी है। तो इसी के खिलाफ इको फेमिनिज्म की बात होती है। तो अब इस इको फेमिनिज्म के उद्भव के पीछे कारण क्या था कि प्राकृतिक पर्यावरण के दोहन और उसे नुकसान पहुंचाने या जो पैट्रियार्किक सोसाइटी उसमें महिलाओं के दमन के बीच में जो परस्पर संबंध हैं उसी से इको फेमिनिज्म का उदय हो गया, ठीक है। इसका उदय क्या हुआ कि जो इसका एक फैक्टर ये था कि महिलाओं द्वारा संजो करके जो संधारणी प्रथाएं थीं उसको, उसके ट्रेडिशनल नॉलेज को पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ाना भी है, तो ये भी एक चीज़ है। और साथ साथ क्या है कि महिलाओं के जीवन के अनुभव ने इको फेमिनिज्म के उदय में एक महत्वपूर्ण फैक्टर के रूप में भूमिका निभाई है, यानी कि महिलाएं प्राचीन काल से प्रकृति और अपने आसपास के पर्यावरण से घरेलू तौर पर जुड़ी रही हैं या घनिष्ठ तौर पर जुड़ी रही हैं। तो इस दौर में भी जो है इको फेमिनिज्म का जो है इस तरह से विकास होता है। इको फेमिनिज्म की प्रासंगिकता यह है कि ये पूंजीवादी जो है शोषण की आलोचना करता है, जैसे कैपिटलिस्ट, जैसे मान लो अडानी, अडानी है, अडानी आया तुरंत अपना वन कटवा दिए, तो जाहिर सी बात है कटवाएंगे अपने प्रोजेक्ट के लिए, तो यही इस चीज़ों की आलोचना करता है। जो पारंपरिक पारिस्थितिकी ज्ञान उसके महत्व पर बल देता है और पर्यावरणीय जो, जो इन्वायरमेंटल जस्टिस है उसकी मान्यता को समर्थन देता है। कौन? इको फेमिनिज्म। तो भारत में जो अन्य प्रमुख पर्यावरणीय आंदोलन है इसके बारे में समझेंगे। इसका आंदोलन का प्रभाव क्या पड़ता है, इफेक्ट, कई सारी चुनौतियां हैं और आगे की राह है, तो ये आपका जो चीज़ें हैं वो कंप्लीट हो जाएंगी।
तो भारत में जो प्रमुख पर्यावरणीय आंदोलन है उसको मैं अगर आप मैं मैप से दिखाऊं तो ये आप देखो, उत्तराखंड पे चिपको आंदोलन, दून घाटी में लाइम स्टोन उत्खनन के विरुद्ध आंदोलन और भागीरथी बचाने के लिए टिहरी बांध के निर्माण में विरोध में आंदोलन हुआ। त्रिपुरा में गुमटी हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना के खिलाफ आदिवासियों का प्रदर्शन, ग्रामीण पश्चिम बंगाल में ग्रामीण महिला श्रमिक उन्नयन समिति, उड़ीसा में गंधमर्दन पहाड़ियों में बॉक्साइट खनन के विरोध में युवा का विरोध और आदिवासियों का विरोध, ठीक है, साथ बलियापाल और भोगराई में मिसाइल परीक्षण के रेंज के खिलाफ आदिवासी समुदायों का विरोध। मध्य प्रदेश में नर्मदा बचाओ आंदोलन हुआ, मेधा पाटेकर वाला, नर्मदा, नर्मदा नदी की तरफ पे, ठीक है। इसी तरह कर्नाटक में कैगा परमाणु संयंत्र के विरोध में आंदोलन, अपिको आंदोलन अभी पढ़ेंगे उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था। केरल में साइलेंट वैली मूवमेंट। तो ये सारे जो मूवमेंट्स हैं ना, ये मूवमेंट्स क्या है, भारत में प्रमुख जो है पर्यावरणीय आंदोलन है। इसको आप मैप में ऐसे भी बना करके upsc mains में लिख सकते हो अगर आ जाए तो, ठीक है। साइलेंट वैली मूवमेंट उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था। ये क्या है, केरल के जो पलक्कड़ जिले है उसमें कुंथी पूजा नदी, ध्यान देना, कुंथी पूजा नदी पे एक जल विद्युत परियोजना लगाई जा रही थी, उसी के विरोध में हुआ था। अपिको आंदोलन उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था, जो कर्नाटक में पांडुरंग हेगड़े के नेतृत्व में चलाया गया। ये चिपको आंदोलन से ही प्रेरित था। और कर्नाटक के जो पश्चिमी घाट थे उसने महिलाओं में वनों की कटाई को रोकने के लिए वृक्षों को गले लगा लिया था। उन्नीस सौ पचासी में मेधा पाटेकर ने नर्मदा के बड़े बांध के खिलाफ जो है ये आंदोलन किया था, नर्मदा बचाओ आंदोलन। और इसी तरह से जो अन्य महत्वपूर्ण आंदोलन, चिल्का बचाओ, काशीपुर में बॉक्साइट खनन के खिलाफ, गंधमर्दन पर्यावरण संरक्षण आंदोलन, तो ये तमाम चीज़ें जो हैं, गंधमर्दन कहाँ पे, उड़ीसा में, ठीक है। तो ये जो है प्रमुख जो है प्रमुख पर्यावरणीय आंदोलन हुए थे। तो भारत में पर्यावरणीय आंदोलनों का प्रभाव क्या पड़ा, तो इस पर्यावरण आंदोलन का प्रभाव ये पड़ा कि महिलाओं को नेतृत्व का अवसर, जैसे कि गौरा देवी, मेधा पाटेकर, इन लोगों का जो है प्रमुख जो है नेतृत्व रहा। जो पर्यावरण की पॉलिसी है और कानून, उसको प्रभावित किया इसने। इसी आंदोलन ने वन अधिकार अधिनियम दो हज़ार छह जैसे कानूनों को प्रभावित किया, ठीक है। फॉरेस्ट मैनेजमेंट में समुदाय, स्थानीय समुदायों की भागीदारी को सुनिश्चित किया। अहिंसक आंदोलनों की विरासत को बरकरार रखा, अहिंसा सत्याग्रह जैसी गांधीवादी अवधारणा को बरकरार रखा। संधारणीय विकास को प्रोत्साहित किया, जैसे नर्मदा आंदोलन, आंदोलन बचाओ, नर्मदा बचाओ आंदोलन, ठीक है। सांस्कृतिक पहचान को बनाए रखा। देशज और स्थानीय समुदायों की जो है वो प्राकृतिक संरक्षण के जो, अ, संरक्षण के लिए जो उप-, सबसे उपयुक्त हित-, हितधारक होते हैं स्थानीय समुदाय, इसी से जो है ये फॉरेस्ट मैनेजमेंट में भी इन लोगों को जो है काफ़ी अधिक जो है महत्ता मिली। गरीबों के पर्यावरण, पर्यावरणवाद की विचारधारा की वकालत की, यानी इस आंदोलन ने आधुनिक विकासवाद की आलोचना की और पारंपरिक जो है संधारणीय विकास प्रथाओं के पुनरुत्थान पर बल दिया। इन पर्यावरणीय आंदोलनों के समक्ष कौन-कौन सी चुनौतियां आईं, तो ध्यान देना है कि पर्याप्त डेटा और तकनीकी जानकारी का अभाव, स्थानीय सरकारों के आसपास पर्यावरण के बारे में जो है निर्णय लेने की शक्ति का अभाव है। ये क्या होती है, प्रतिक्रियाशील होती है। जो पर्यावरणीय आंदोलन क्या होते हैं, एक रिएक्शन में उभर कर आते हैं, और ये क्या करते हैं, रिएक्शन में उभर आने के साथ ये क्या करते हैं, अल्टरनेटिव कुछ प्रस्तुत नहीं कर पाते, ये समस्या है। विभिन्न प्रकार के जो पर्यावरणीय, पर्यावरणीय आंदोलन उसके बीच में डायलॉग्स और जो क-, जो सहयोग है, कॉपरेशन है, उसका अभाव होता है।
कई प्रकार जो, कई बार कई बार क्या है कि जो पर्यावरण का जो प्रबंधन, उससे जुड़े पर्यावरणीय कानूनों के बारे में सार्वजनिक जानकारी बहुत कम होती है और पारस्परिक विश्वास प्रणालियों का लुप्त होना, इस आंदोलन में कम लोगों की रुचि लेना, ये भी समस्याएं होती हैं। तो ये पर्यावरणीय आंदोलनों के समक्ष आने वाली कुछ कुछ चुनौतियों की बात यहाँ पे की जा रही है। तो आगे की राह ऐसे में क्या हो सकती है? तो इन आंदोलनों के जरिए वैकल्पिक जन अनुकूल विकास की योजनाओं को रूपरेखा प्रस्तुत कर सकते हैं। संधारणीय और समानता पे, यानी कि जो सस्टेनेबल हो और इक्वलिटी पे आधारित क्या हो, समाज का निर्माण करने में एक महत्वपूर्ण कदम होगा। लोगों को क्या करना है, पर्यावरण के प्रबंधन के मामले में अधिक नियंत्रण देने वाले अभियान चला सकते हैं, इससे आमजन की भागीदारी बढ़ेगी, ठीक है। आंदोलनों के आधार में आधार में डेटा और जो तकनीकी ज्ञान है उसको भी शामिल करना चाहिए। साथ साथ स्थानीय और वैश्विक मुद्दों को भी जो है पर्यावरणीय मुद्दों से जोड़ना चाहिए पर्यावरण संरक्षण में। और आंदोलनों के साथ साथ व्यक्तिगत कार्रवाई को भी बढ़ावा देना चाहिए, जैसे कि हमें लाइफ पहल जो है लोगों को जीवन के पारंपरिक तरीके के आधार पर प्री प्लानेट पीपल बनाने के लिए प्रेरित करने वाला एक सार्वजनिक आंदोलन है लाइफ पहल, तो इसको भी हमें प्रोत्साहित करना है, ठीक है। और साथ साथ अगर देखें तो परियोजना के स्वामियों के बजाय जो प्रभावी होने वाली आबादी उसके द्वारा पर्यावरणीय प्रभाव आकलन, environmental इम्पैक्ट असेसमेंट ईपीए, अभी आपको पढ़ना पड़ेगा, ये upsc mains में सिलेबस में दिया ईपीए के बारे में, पर्यावरणीय प्रभाव आकलन, उसके लिए अभियान भी चला सकते हैं हम लोग। तो इन्वायरमेंटल प्रोटेक्ट जो आपका ईपीए है, पर्यावरणीय प्रभाव आकलन, तो ये चीज़ें क्या है कि इसको, इसके लिए अभियान हम चला सकते हैं, इसका इम्पैक्ट पड़ेगा पॉजिटिव, क्योंकि आप समझो इन आंदोलनों की दायरा क्या होती है, सीमित होती है, सीमित होती है, लोगों में जागरूकता का अभाव होता है, डेटा का अभाव है, वैकल्पिक योजनाएं प्रस्तुत नहीं कर रही हैं, संगठनिक शक्ति का अभाव है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें जो अभाव है इससे इन्हीं पहलों से दूर हो सकती है, आगे कदम उठाएंगे तो। अभी क्या है कि संधारणीय विकास के लिए कुछ कुछ भारतीय रीति रिवाज और परंपराएं, जैसे कि उदार पूंजीवाद, ये कौन बोलता है, गांधी जी ने सर्वोदय की अवधारणा में देखा था कि सभी को समान अवसर होना चाहिए, सभी के उत्थान के लिए बात करनी चाहिए। चक्रीय अर्थव्यवस्था, तो भारत में संसाधनों का जो है यथासंभव लंबे समय तक उपयोग करने के लिए हमें क्या करना है कि जो कंपोनेंट्स है उसकी रिकवरी और उसके नए, उससे नए प्रोडक्ट बनाने का जो चलन रहा है, चक्रीय अर्थव्यवस्था की बात होती है। ऊर्जा संरक्षण की भारत में बात होती है, पवित्र उपवनों की बात होती है, ठीक है। कई बार जैसे कि पवित्र वृक्ष होंगे, पवित्र वन देवता वगैरह, जीवों का संरक्षण की बात होती है। जैसे कि अभी आप देखो ना, ये आ, सलमान खान सलाम से बिश्नोई वाला झगड़ा किस बात पे था, वही तो आप समझो कि पूरा एक वन्यजीवों की संरक्षण के लेकर के ही है, तो बिश्नोई समुदाय जो है मांगता है उसको। फिर इसी तरह से स्वास्थ्य के तौर पे देखो तो भारत की जो पारंपरिक औषधि प्रणाली जैसे कि आयुर्वेद, सिद्ध, यूनानी, सोवा रिग्पा, होम्योपैथी, ये सभी चीज़ें क्या हैं, कहीं ना कहीं संधारणीय विकास के लिए भारतीय रीति रिवाज और परंपरा को पोषित करती हैं, ठीक है। अब आता है next article, sustainable finance for the tiger landscape conference, sustainable finance for the tiger landscape conference S F T L C. हाल ही में S F T L C की मेजबानी कौन किया है, तो भूटान सरकार द्वारा की गई है। इसका समर्थन टाइगर संरक्षण संगठन गठबंधन ने लिया। ध्यान देना है इसकी मेजबानी किसने की है, तो आपको भूटान सरकार द्वारा की गई है, भूटान सरकार द्वारा की गई है। तो टाइगर ग्लोबल ग्लोबल टाइगर फोरम के अनुसार, अनुमान के अनुसार अगर आप देखें तो 2020 में एशिया में जो शेष अंतिम बचे बाघ परिदृश्य लैंडस्केप है, उसको सुरक्षित लैंडस्केप, यहाँ बात की जा रही है किसकी, लैंडस्केप की, टाइगर लैंडस्केप, जैसे कि बाघ के परिवास पर्यावास जो हैं, हैबिटाट्स हैं, वो कहाँ कहाँ, जैसे शिवालिक पहाड़ियाँ और गंगा का मैदान, ये यहाँ पे पाई जाती हैं। पूर्वोत्तर की पहाड़ियाँ और ब्रह्मपुत्र नदी के मैदान, ये वाला रीजन, फिर सुंदरबन डेल्टा, फिर मध्य पूर्व भारत और पूर्वी घाट का और पश्चिमी घाट का क्षेत्र, ये क्या है, बाघ के परिवास हैं। तो इसकी जो लैंडस्केप है ना पूरा, उसकी सुरक्षित करने के लिए प्रतिवर्ष यहाँ बताया गया है कि 138 मिलियन अमेरिकी डॉलर की हमें फाइनेंशियली रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। बाघों की आबादी जो है वो क्या बताई गई इसमें कि ग्लोबल टाइगर फोरम के अनुसार कि 2010 में बत्तीस सौ थी, दोबारा वर्षों में लगभग पैंतालीस सौ हो गई है। वर्तमान में जो है बाघ परिदृश्य जो है वो क्या है कि एशिया में बाघ के मूल परिदृश्य के आठ परसेंट हिस्से से भी कम फैले फैला हुआ है, ठीक है। अभी आप देखो वित्त के अलावा तो बाघ परिदृश्य की अवसंरचना पर उस पर इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट का प्रभाव पड़ा है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए राजस्थान में मुकुंदरा हिल्स है, वो टाइगर रिजर्व, उससे गुजरने वाली जो आठ लेन की सड़क है, उस ग्रीन फील्ड हाईवे मतलब एकदम नई बनाई गई है, उसके कारण बाघ प्रदेश पर भी खंडन हुआ है। अब आठ लेन की सड़क बनाओगे, सोचो चार लेन ये, चार लेन ये, आठ लेन की सड़क बनाने से फिर कितना ज़्यादा उस हिल्स को काटा गया होगा, कितने पेड़ काटे गए होंगे, कितने हैबिटाट्स, और उसको साइड साइड से घेरा भी गया है, यानी यहाँ से टाइगर आएगा तो इधर भी नहीं जा पाएगा, इधर भी नहीं जा पाएगा। तो ये सब चीज़ें क्या है, पर्यावास का हानि होती है उसकी। तो S S F T L C का उद्देश्य क्या है, जो आपका ये पूरा sustainable finance for tiger landscape conference है, इसका उद्देश्य भूटान जिसने किया, इसका मेजबानी किया, तो ये है कि नई वित्तीय रणनीति को, फाइनेंशियल जो स्ट्रैटेजी उसका उपयोग करके वैश्विक भागीदारी को बढ़ावा दे करके बाघ संरक्षण और बाघ परिदृश्य के समर्थन को बढ़ावा देना है, इसका जिसका पैरो स्टेटमेंट में कहा गया है। इसका लक्ष्य यह है कि 2034 तक बाघ संरक्षण के लिए एक बिलियन अमेरिकी डॉलर की एडिशनल जो है वो धनराशि को जुटाना है। इस सम्मेलन में सस्टेनेबल फाइनेंस के लिए कौन कौन सी पहल की गई, तो टाइगर लैंडस्केप इन्वेस्टमेंट फंड का स्थापना की गई। इस फंड को यूएनडीपी द्वारा प्रस्तुत किया गया था। यह डेवलपमेंट के लिए नया विस्तृत वित्तीय वित्तीय तंत्र है जो क्या करेगा कि प्रकृति अनुकूल कार्यों को प्रभावित करेगा, बाघ जैव विविधता लोगों पर प्रभाव डालेगा। टाइगर बॉन्ड, ये ध्यान देना, टाइगर बॉन्ड एशियाई विकास बैंक एडीबी का, यानी ध्यान देना एडीबी का है, एडीबी का। इसका उद्देश्य क्या है कि जो प्राइवेट सेक्टर उसके जो इन्वेस्टर्स हैं उसको जोड़ने के लिए, प्रकृति आधारित समाधानों को प्रोत्साहित करने के लिए टाइगर बॉन्ड जैसे नवीन वित्तीय साधनों का उपयोग करना है, टाइगर बॉन्ड का, ठीक है, ध्यान इसको देना है। ठीक इसी तरह से अब ध्यान ये भी देना है कि आ, इसके लिए बाघ परिदृश्य के संरक्षण की आवश्यकता क्यों है, तो बाघ क्या है, एक अम्ब्रेला प्रजाति है। अम्ब्रेला प्रजाति के रूप में जो है किसी भी प्रजाति को मानना मान्यता मिल जाती है, उसका अर्थ ये होता है कि प्रजाति की जो आबादी है उससे संबंधित जैव विविधता के संतुलन को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यानी कि जो ये आबादी प्रजाति होगी वो जो बायोडायवर्सिटी के बैलेंस को बैलेंस करने में ये बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो शीर्ष शिकारी है, शीर्ष जो टॉप कॉर्निवोरस के रूप में जो बाघ है वो क्या करता है, प्रजातियों की आबादी को कंट्रोल करता है, खाद्य श्रृंखला में अन्य प्रजातियों के जो बिहेवियर उसको भी क्या करता है, ये इफेक्ट करता है। तो अम्ब्रेला प्रजाति के रूप में इसको संरक्षण कर सकता है। सांस्कृतिक पहचान इस काफ़ी अधिक ये जुड़ा हुआ है, बाघ जो है एशिया की सांस्कृतिक पहचान और विरासत से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसका संरक्षण जरूरी है।
जलवायु परिवर्तन का समय, यानी कि अगर विशाल क्षेत्रों में जो अविखंडित वनों का संरक्षण करने से हम जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को कम करने और इबोला जैसे जो जूनोटिक बीमारियां, जूनोटिक बीमारियां कौन सी होती हैं, तो जूनोटिक बीमारियां वो बीमारियां होती हैं जो जानवरों से इंसानों में फैलती हैं, उसको हमें प्रसार करने में, नियंत्रित में करने में मदद मिल सकती है। तो इबोला क्या है, ये जूनोटिक बीमारी है जो कि इंसानों, जानवरों से इंसानों में फैलती है, ठीक है। तो ये चीज़ों से कंट्रोल करने में, रोक, रोक, इसको रोकने में हम लोग मदद मिल सकती है। अब एक ध्यान देना है टाइगर कंजर्वेशन कोलिशन, ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए पर्सपेक्टिव से। टाइगर कंजर्वेशन कोलिशन क्या है, स्वतंत्र, ये संगठनों का एक स्वतंत्र समूह है। किसका, संगठनों का, कई सारे जो ऑर्गेनाइजेशन उसका क्या है, एक समूह है जो टाइगर कंजर्वेशन के लिए समग्र दृष्टिकोण के साथ मिलकर के काम करता है। जो उसका उद्देश्य है कि बाघों का संरक्षण करेगा, वन्य जीव अपराध, मानव वन्य जीव जो सहअस्तित्व है उसके क्षेत्र में हमें इन विशेष सभी विशेषज्ञों को, जो विज्ञानियों को क्या करता है, वो एकजुट करता है। तो इसमें कौन कौन से हैं, तो इसमें IUCN, UNDP और WWF, यानी कि world wide for nature, UNDP United Nation Development Programme और United International Union for Conservation of Nature IUCN, ये है। टाइगर रेंज देश में कौन कौन से देश हैं, तो इसमें ध्यान देना है आपको बांग्लादेश, भूटान, कंबोडिया, चीन, भारत, इंडोनेशिया, लाओस, मलेशिया, म्यांमार, नेपाल, रूस, थाईलैंड और वियतनाम। मैप पे देख लेना, कंप्लीट हो जाएगा। तो ये तीन आर्टिकल हम लोगों ने देखा और इम्पॉर्टेंट इसमें था जो मैंने आपको मेंस के पर्सपेक्टिव से वन अधिकार, पर्यावरणीय आंदोलनों को बताया, इसमें पूछ सकता है और ये बड़ा अच्छा मैप है, इसको आप बना भी सकते हो। इको फेमिनिज्म को बताया, ठीक साथ इस इसी के साथ साथ जो है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में हम लोगों ने पढ़ा। और इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट जो पहला आर्टिकल मैंने बताया कि पर्यावरणीय मुद्दों का संवैधानिकीकरण, इसको ध्यान देना है। मेंस के पर्सपेक्टिव से सवाल का जो है उत्तर लिख करके भेजिएगा जरूर, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे डिस्कशन ग्रुप में जरूर भेजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।